अवध न्यूज़ में आपका स्वागत है। 13 अगस्त भारत के लिए ऐतिहासिक तारीख। भारत के पहले विमान ने आज ही के दिन भरी थी उड़ान। इतिहास के पन्नों में 13 अगस्त का दिन देश के विमान उद्योग के लिए मील का पत्थर साबित हुआ। उन्नीस सौ इक्यावन में वह 13 अगस्त का ही दिन था जब भारत में बने पहले विमान हिंदुस्तान ट्रेनर टू ने पहली उड़ान भरी। दो सीट वाले इस विमान का भारतीय वायुसेना और नौसेना के लिए उत्पादन उन्नीस सौ तिरपन में शुरू हुआ। देश को आज़ादी मिले अभी ज़्यादा समय नहीं हुआ था। ऐसे में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स द्वारा यह पहला विमान डिज़ाइन करना अपने आप में बड़ी उपलब्धि थी। इस विमान का इस्तेमाल सैन्य उद्देश्यों के अलावा भारतीय विमान स्कूलों द्वारा भी किया गया।